बच्चों, जल्दी जल्दी से लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करो। मैं देख रही हूँ तुम लोग मेरे वीडियोस देखते हो, स्टोरीज सुनते हो, पर लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर नहीं करते। तो जल्दी जल्दी से लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करो, नहीं तो मैं इतनी अच्छी अच्छी स्टोरीज डालना बंद कर दूंगी। और वैसे भी मेरे पास तो एक से एक भूतों की स्टोरीज़ हैं। वो स्टोरीज़ क्या है, वो तो मेरे साथ वो सारी चीज़ें हुई हैं जिन्हें मैं एक एक करके तुम्हें बता रही हूँ। अगर तुम लोगों ने जल्दी जल्दी लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर नहीं किया तो मैं अब बताना भी बंद कर दूँगी। तो चलो आज की बातें शुरू करते हैं। तो बात तब की है जब एक दिन मैं कहीं जा रही थी, मुझे कहीं से ज़रूरी काम से बाहर जाना था। तो मैंने जल्दी से कैब बुक की और सोचा चलो चलती हूँ। फिर मेरी कैब आई, वो रेड कलर की एक कार थी। मुझे थोड़ी अजीब ही सी लग रही थी। मुझे लगा मैंने बुक की, बुक करते ही तुरंत ही एक सेकंड में वो प्रकट हो गई थी मेरे शाम सामने। मुझे लगा इतनी जल्दी वो कैसे आ गई। फिर भी मुझे तो थोड़ी जल्दी थी तो मैं जल्दी से निकल के उस कैब में बैठ गई। अब मैं बैठ गई और वो कैब चलने लगी। चलते चलते मुझे ऐसा लगा कि वो कैब तो हवा में चल रही है। मुझे लगा ये हवा में कैसे चल रही है। तो मैंने कैब की खिड़की से बाहर देखा तो मैं तो आसमान में जा रही थी। वो कार कोई मैजिकल कार थी, वो कैब ज़मीन पे नहीं चल के वो आसमान में चल रही थी। मैं तो बहुत तेज़ डर गई कि ये क्या हुआ, ये कैब आसमान में कैसे चले। मैंने ड्राइवर से बोला ये तुम क्या कर रहे हो, ये कौन सी कैब ले आए हो। तो ड्राइवर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा, बोला ये वो कैब नहीं है जो तुमने बुक की थी, ये तो एक मैजिकल कैब है जो कभी कभी निकलती है और जिसकी भी बुकिंग उस टाइम पड़ती है उसके पास ये ऑटोमेटिकली पहुंच सकती है, और ये तुम्हारे पास पहुंच गई और अब तुम इस कैब के अंदर बंद हो चुकी हो। तो मैंने कहा अब मैं क्या करूं, मुझे तो वापस अपने घर जाना है, मुझे जल्दी से वापस ज़मीन पर उतारो, मैं इससे निकलूंगी, तुम मुझे कहाँ फंसा रहे हो। तो ड्राइवर ने बोला जब तक इसकी राइड पूरी नहीं होगी इससे कोई नहीं उतर सकता, ये एक मैजिकल कैब है, कभी कभी ही किसी को मिलती है, तुम तो बहुत लकी हो तुम्हें ये मैजिकल कैब मिल गई, अब तुम इस पर जब तक राइड ख़त्म नहीं करोगे तुम इससे बाहर नहीं निकल सकती। तो मैंने कहा राइड कैसी होगी, मुझे क्या करना होगा। उसने बोला ये एक ख़तरनाक राइड होगी और तुम्हें बस ये सारी राइड को देखना होगा और इसे जब तुम इस राइड में घूमोगी तो तुम्हें बहुत डर लगेगा क्योंकि ये बहुत ही ख़तरनाक और डरावनी राइड होगी और बहुत स्टंट्स होंगे इसमें और तुम्हें वो सब फेस करना होगा। और अगर तुम डरी और डर कर तुमने आंखें बंद की तो तुम इस कैब में हमेशा के लिए फंस जाओगी, इस कैब से तुम कभी बाहर नहीं निकल पाओगी। अब तो मैं और तेज़ डर गई कि पता नहीं अब आगे और कौन सी मुसीबत आने वाली है। उसके बाद उस ड्राइवर ने कहा कि इसका पहला स्टंट तो तुमने देख ही लिया कि ये आसमान में चल रही है, चलो अब आगे के स्टंट्स के लिए तैयार हो जाओ। स्टंट नंबर वन शुरू करते हैं और धीरे धीरे अपने आप ही नेक्स्ट नेक्स्ट स्टंट आते रहेंगे और तुम देखती रहो।
और अगर तुमने अपनी आँखें बंद की तो तुम समझ लेना कि तुम तो फिर इस कैब से बाहर कभी नहीं निकल सकती। मैंने कहा, ठीक है, मैं अपनी आँखें बंद नहीं करूँगी। उसके बाद उसने नेक्स्ट लेवल स्टार्ट कर दिया। नेक्स्ट लेवल जैसे उसने स्टार्ट किया, हम एक घने जंगल में पहुँच गए, जिसमें चारों ओर शेर, गोरिल्ले, भालू, चीते चारों ओर से हमारी खिड़की पे अटैक कर रहे थे। बहुत ज़ोर ज़ोर से वो हाथ मार रहे थे और हमारी कार चलती जा रही थी उस जंगल में। उस जंगल का रास्ता भी प्लेन नहीं था, वहाँ तो पथरीली ज़मीन थी, कभी ऊपर कभी नीचे गाड़ी हो रही थी। बिल्कुल लग रहा था कि हमारी गाड़ी गिर जाएगी। मुझे बहुत तेज़ डर लग रहा था। एक शेर तो बिल्कुल लगातार ही मेरे खिड़की के शीशे पर ठोका जा रहा था। मुझे लग रहा था वो अभी खिड़की का शीशा तोड़ कर अंदर ही आ जाएगा। तभी एक बड़ा सा भालू आके बिल्कुल कार के ऊपर बैठ गया और ज़ोर ज़ोर से कार कार के शीशे पे मारने लगा। जैसे लग रहा था कि वो मार के बिल्कुल तोड़ देगा कार के शीशे को। मैं बहुत तेज़ डर गई। थोड़ी और दूर आगे जाने पर दो एलिफेंट्स आ गए। वो बहुत ज़ोर से हमारे कार को रोक लिया और हमारी कार को हिलाने लगे। अब तो लग रहा था कि हमारी कार उल्टी हो जाएगी और एकाएक उन्होंने हमारी कार को उल्टी कर दिया और मैं उल्टी हो गई कार के अंदर मेरे सर पे बहुत ज़ोर की चोट लगी। अब तो मैं क्या करती? मैं तो बहुत ही डर रही थी, लेकिन मैं आँखें नहीं बंद कर सकती थी। मुझे पता था अगर मैंने आँखें बंद की तो फिर मैं हमेशा के लिए इस कैब में फंस जाऊँगी। फिर हमारी कार को एक दूसरे एलिफेंट ने पैर से ठोकर मारी और वो वापस सीधी हो गई और उसके बाद हम लेवल टू में पहुँच गए। जब हम लेवल टू में पहुँचे तो ये एक बहुत ही खतरनाक सा स्पाइडर वेब था। इस वेब में बहुत ढेर सारे खतरनाक खतरनाक से स्पाइडर्स थे जो तरह तरह से अटैक कर रहे थे। कोई अपने वेब वेब से मुझे घेर रहा था, कोई कुछ कर रहा था, मुझे बहुत डर लग रहा था। तभी एक बड़ा सा स्पाइडर आया <clears throat> और उसने बहुत ज़ोर से अपने दांत को मेरे खिड़की के शीशे पे मारा और वो बिल्कुल वहाँ पे एक होल हो गया। मुझे तो बहुत डर लगा कि अब ये तो स्पाइडर इसके अंदर से ही निकल आएगा और अंदर आके मुझे खा ही जाएगा। और उसने अपने दांत उस खिड़की के होल में से अंदर घुसाने शुरू कर दिए और वो दांत बस मुझे चुभने ही वाली थी और मैं ज़ोर से चिल्लाने ही वाली थी। तभी हम लेवल थ्री में पहुँच गए और मैं उस स्पाइडर से बच गई। अब मैं लेवल थ्री में आ चुकी थी। मुझे लगा अब पता नहीं यहाँ पे क्या होगा। तो फिर ड्राइवर ने गाड़ी आगे बढ़ाई, बोला लेवल थ्री के लिए तैयार हो जाओ, ये तो और भी ज़्यादा खतरनाक है। मुझे लगा पता नहीं लेवल थ्री में किस मुसीबत का सामना करना पड़ेगा। तो फिर मैंने देखा आगे बहुत बड़ा फायर जल रहा था, बिल्कुल चारों ओर आग ही आग थी। मुझे लगा ओह नो, अब मुझे आग में जाना पड़ेगा और गाड़ी सीधे ही उस आग में घुस गई। अब तो इतनी ज़ोर की गर्मी लगनी शुरू हुई, मेरा पूरा बॉडी बहुत ज़ोर से जल रहा था। इतनी गर्मी लग रही थी, चारों ओर आग ही आग थी और बॉम्ब्स थे और ब्लास्ट हो रहे थे। मैंने कहा जल्दी यहाँ से निकालो, मैं तो जल के मर जाऊँगी इसमें से। ड्राइवर ने कहा ये लेवल थ्री है, अब तुम्हें इसको फेस करना ही पड़ेगा और अगर तुमने आँखें बंद की तो तुम हमेशा के लिए इसमें फंसी रहोगी। अब तो मैं और डर गई, उसमें इतनी गर्मी थी, चारों ओर आग ही आग था। मैं बहुत तेज़ डर रही थी, मुझे बहुत गर्मी लग रही थी। उसके बाद कोई बॉम्ब फेंक रहा था, कोई कुछ फेंक रहा था, एक बहुत बड़ा सा बॉम्ब आके हमारी कार पे गिरा। मुझे तो लगा कि अब तो हम गए और वो उस बॉम्ब ने इतनी ज़ोर का ब्लास्ट किया, इतनी ज़ोर का ब्लास्ट किया कि हमारे कार की छत ही उड़ गई। हमारे कार की छत उड़ चुकी थी।
और फिर उस उस छत पे से बहुत आग के गोले हमारे कार के अंदर आ रहे थे, जिससे मेरी स्किन जल रही थी, बहुत बुरी तरह से जल रही थी और मैं बहुत डर गई और मुझे लगा कि अब तो मैं नहीं बचूँगी, अब तो मैं इससे मार ही जाऊँगी, मैं तो लेवल थ्री में ही फिनिश हो जाऊँगी। उसके बाद लेवल लेवल थ्री के बाद ड्राइवर ने ड्राइवर ने बोला, चलो अब हम लेवल फोर की ओर चलते हैं। और वो लेवल फोर में ले गया। पर लेवल फोर में जाते वक्त थोड़ी सी कुछ गड़बड़ी हो गई, जिससे हमारे कार की छत ठीक ही नहीं हुई। वो टूटी थी लेवल थ्री में और वो टूटी ही रह गई और हम लेवल फोर में टूटी कार लेकर चले आए। अब लेवल फोर क्या था? लेवल फोर में चारों ओर बर्फ़ पड़ रही थी। हम अंटार्कटिका में आ चुके थे। चारों ओर बर्फ़ ही बर्फ़ गिर रही थी और वो बर्फ़ मेरे ऊपर गिरे जा रही थी। इतनी ठंड इतनी ठंड मैं तो जम रही थी। अभी थोड़ी देर पहले मैं आग से जल रही थी और अब मैं ठंड से जमने लगी। वो सारी बर्फ़ मेरे ऊपर आ रही थी और मुझे इतनी ठंड लग रही थी कि मुझे लग रहा था अब तो मैं जम कर मर ही जाऊँगी। और वो कार बहुत तेज़ से स्लिप हो रही थी बर्फ़ पे, क्योंकि आइस पे तो कार सही से चल भी नहीं पा रही थी, वो इधर उधर लुढ़क रही थी। लग रहा था अब हम गिर जाएँगे कि, कि तब हम गिर जाएँगे और हमारी कार किसी ब्लैक होल में चली जाएगी। और फिर एक एक पैगविंस आए और हमारी कार के अंदर घुसने लगे। हमें इतनी ज़ोर से डर लगने लगा कि इतने ढेर सारे पैगविंस क्यों आ रहे हैं हमारी कार में। फिर हमें पता चला कि पैगविंस तो अंटार्कटिका में ही रहते हैं और वो तो घुसेंगे ही घुसेंगे। उसके बाद फिर मुझे लगा कि अब मैं क्या करूँ, तो मुझे लगा कि कोई बात नहीं, लेवल तो किसी तरह से क्रॉस हो ही जाएगा, लेकिन तब तक तो मैं जम भी जाऊँगी। और उसके बाद बहुत ज़ोर का एक धमाका हुआ, एक जगह से आइस ब्रिक आई और सीधा हमारी कार के ऊपर टकरा गई। इतनी बड़ी सी आइस ब्रिक हमारी कार से टकराई कि हमारी कार के चीथड़े उड़ गए। हमारी कार में बस अब एक ड्राइवर सीट और एक मेरी सीट बची थी और कुछ नहीं बचा था। और हमारी कार घसीटा मार के चल रही थी। और उसके बाद हम नेक्स्ट लेवल में चले गए। जब हम नेक्स्ट लेवल में गए, लेवल फाइव में, तो वहाँ पे काफ़ी शांति था, वहाँ कुछ भी नहीं था। तो मुझे लगा चलो ये लेवल तो सही है, इस लेवल में शायद मुझे ज़्यादा तकलीफ़ों का सामना ना करना पड़े। वैसे भी तो कार सारी टूट ही चुकी थी, बस ड्राइवर सीट और बैक सीट जिस पर मैं बैठी थी, यही दो चीज़ें बची हुई थी। तो मुझे यही लगा कि चलो शायद अब मुझे ज़्यादा मुसीबतों का सामना ना करना पड़े। लेकिन उसके बाद थोड़ी ही देर के बाद मुझे पता चल गया कि ये तो और भी बड़ी मुसीबत है, क्योंकि वो एक डेजर्ट था और वो डेजर्ट इतना बड़ा था, वहाँ कुछ भी नहीं था, चारों ओर डेजर्ट ही डेजर्ट था, सिर्फ डेजर्ट और कोई पानी नहीं, कुछ नहीं। और वहाँ से निकलने का कोई रास्ता भी नहीं समझ में आ रहा था। चारों ओर हम बस डेजर्ट में घूमते जा रहे थे, जिधर भी जाओ डेजर्ट, जिधर भी जाओ डेजर्ट। और हमारी गाड़ी के पहिए भी उसमें फंस रहे थे, वो गाड़ी चल भी नहीं पा रही थी। मतलब हम बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ चुके थे और वहाँ से निकलना आसान नहीं था। मतलब लेवल फाइव में हम बुरी तरह से फंस चुके थे और हमें पता था यहाँ से निकलना भी आसान नहीं होगा, क्योंकि गाड़ी के पहिए फंस रहे थे, वो चल भी नहीं रही थी और उस डेजर्ट में किस साइड जाए कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। नेक्स्ट पार्ट अगले स्टोरी में। Okay bye.